जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप लोग का। तो दोस्तों आज हम लोग एक फॉर्मल लेटर का प्रैक्टिस करेंगे। ये लेटर काफ़ी बढ़िया है और इसका जो कंटेंट है वो हमारे रियल लाइफ से भी जुड़ा हुआ है। तो देखिए इस टॉपिक को हम लोग कैसे लिखेंगे, इस पर अगर बाई चांस लेटर आ जाता है तो कैसे लिखेंगे, और इसकी सहायता से अगर हम लोग का रियल लाइफ में भी कोई प्रॉब्लम आता है तो उसको भी सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए आज का टॉपिक है कि आप सौरभ शर्मा हैं, अपने बंद बैंक खाते को फिर से खोलने के लिए HDFC bank Jaipur के बैंक प्रबंधक को पत्र लिखें। ओके, तो आपके पास यहाँ पे थोड़ी बहुत जानकारी भी दी हुई है और उसके बाद आपका यहाँ पे कुछ डिटेल्स भी है। तो चलिए उन्हीं के सहारे हम लोग इस लेटर को लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पे केवल इतना था जयपुर, तो आपको जयपुर लिखना है, फिर यहाँ पे डेट लिख देना है। ओके, जितने तारीख को आप लिखेंगे उसका यहाँ पे डेट लिख देंगे। ठीक है, तो एक दोस्त ने आ, कमेंट किया था हमारे जो टेलीग्राम ग्रुप और चैनल है वहाँ पर कि अगर डेट नहीं मेंशन है तो क्या करेंगे। तो जिस दिन का आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, जिस दिन एग्ज़ाम में बैठे हैं उसी दिन का डेट आप यहाँ पे लिख सकते हैं। ठीक है, इसके लिए कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके बाद आगे देखिए, सेवा में प्रबंधक HDFC bank Jaipur. ठीक है, तो HDFC ध्यान रखिएगा, आपको हिंदी में ही लिखना है, इंग्लिश बिल्कुल प्रयोग नहीं करिएगा। चलिए आगे देखते हैं, विषय बंद खाते को पुनः चालू करवाने के संबंध में। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, आगे बढ़िए। देखिए उसके बाद महाशय, मेरा नाम सौरभ शर्मा है और मैं पिछले पाँच वर्षों से आपके बैंक में बचत खाता धारक हूँ। ओके, बचत खाता धारक का मतलब क्या हो गया, सेविंग अकाउंट होल्डर। ठीक है, तो बचत खाता का मतलब क्या होता है, सेविंग अकाउंट, ध्यान रखिएगा इस बात को। और जो चालू खाता होता है उसको कहते हैं करंट अकाउंट। ओके, नेक्स्ट, कुछ समय के लिए मेरे खाते में न्यूनतम शेष राशि का रखरखाव न करने के कारण मेरा खाता अस्थायी रूप से बंद कर दिया गया है। अपने परिवार द्वारा सामना किए गए कुछ वित्तीय संकटों के कारण मैं बैंक की न्यूनतम राशि के नियम का पालन करने में असमर्थ था। मैं आपके बैंक द्वारा प्रदान की गई बैंकिंग सुविधाओं का फिर से लाभ उठाना चाहता हूँ। मेरे खाते का विवरण निम्नलिखित है। तो देखिए यहाँ पे आ, कुछ बातें हैं जिनको आपको समझनी चाहिए, जैसे कि न्यूनतम शेष राशि, ये क्या होता है, मिनिमम बैलेंस। आपको पता होगा कि आज जो सिस्टम चल रहा है बैंकिंग सिस्टम में कि एक अकाउंट के लिए आपको एक मिनिमम बैलेंस रखना पड़ेगा किसी अकाउंट में। ठीक है, हज़ार रुपये, पाँच हज़ार रुपये, तो ये सब लिमिट है, इससे नीचे आपका अकाउंट नहीं रह सकता। अगर रहेगा तो फिर सारा वो कट जाएगा चार्ज के रूप में। ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो जैसे कि एक जीरो बैलेंस आता है, तो जीरो बैलेंस में क्या होता है, उसमें आप पैसा नहीं रखेंगे एक भी रुपया तो भी चलेगा। तो लेकिन ये बाकी खाते में ऐसा नहीं होता है। तो यही कारण है यहाँ पे बताया गया है कि उसका जो न्यूनतम बैलेंस होना चाहिए, मिनिमम जो राशि होनी चाहिए वो नहीं था इसका। और वित्तीय संकट यानी कि कोई फाइनेंशियल इशू था उसके घर में, इसी के कारण यहाँ पे वो पैसा नहीं रख पाया और जिसके कारण उसका बैंक अकाउंट जो है बंद कर दिया गया। अब देखिए यहाँ पे कुछ जानकारियाँ ज़रूर देनी चाहिए, जैसे खाता संख्या। अब खाता संख्या आप चाहे तो इस एक्स एक्स फॉर्मेट में लिख सकते हैं, नहीं तो फिर आप डॉट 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 करके भी लिख सकते हैं, ठीक है। इसके पहले हम लोगों ने एक लेटर इसी तरह का प्रैक्टिस किया था तो उसमें हम लोगों ने देखा था, ठीक है। अब कई लोगों के मन में ये प्रश्न आएगा कि ये जो डिटेल यहाँ पे दिया गया है इसको क्या नीचे में लिख सकते हैं, यानी कि भवदीय के बाद, तो हाँ वहाँ भी लिख सकते हैं, आप ऊपर भी दे सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, ओके। ये चीज़ें आप यहाँ भी कर सकते हैं, पिनेकल ने यहाँ पे किया है, आप चाहें तो नीचे भी कर सकते हैं। तो देख लीजिए जो आपको बेस्ट लगे आप कर सकते हैं वैसा। चलिए खाता संख्या के बाद आपको अपना नाम लिखना होगा। हालांकि ये तो कई बार आ जाएगा नाम, यहाँ पे भी है, ऊपर भी लिखे हैं, तो इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। इसको नहीं लिखिएगा तो बेस्ट होगा, ठीक है, क्योंकि आप यहाँ पे भी लिख रहे हैं और ऊपर भी लिख रहे हैं। आई सी, अच्छा एक चीज़ ध्यान रखिए, यहाँ पे जो I F S C code को इंग्लिश में लिखा गया है इसको आप हिंदी में ही लिखिएगा, ठीक है। I F S C ऐसे, आई, ओके, I F F कैसे लिखेंगे तो ऐसे I F S C, उसके बाद एस और फिर सी, ओके, ये सब एक ही में रहेगा। तो I F S C code, उसके बाद ऐसे करके कोड दे दीजिएगा, ठीक है। तो समझ में आया होगा ये सारी चीज़ें आपको। तो इस तरीके से आपको लिखनी चाहिए। उसके बाद आप यहाँ पे कोड के बाद डैश डैश डैश, हाँ ये चीज़ें आप कैसे लिखेंगे, ये आपको बस डैश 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 दे देना है, नहीं तो एक्स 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 देना है। यहाँ पे एच डी एफ सी लिखा है वो भी आप नहीं लिखिएगा, ठीक है, नहीं तो यू एफ एम के अंतर्गत आपको जीरो दे दिया जाएगा। चलिए मोबाइल नंबर में, मोबाइल नंबर में तो भूल कर भी कोई नंबर नहीं बैठाइएगा, यानी कि अगर आप एक दो तीन चार भी बैठा देते हैं तो भी ये यू एफ एम काउंट होगा और आपको सीधे जीरो दे दिया जाएगा, ओके। इस बात का जरूर ध्यान रखें। तो मोबाइल नंबर के जगह पे या तो एक्स एक्स लिख दें या तो फिर डैश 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 देकर छोड़ दें। अब चलिए आगे, आपसे अनुरोध है कि मेरे खाते को पुनः सक्रिय करें। मैं आपको बैंक के कुछ नियमों और शर्तों का पालन करने का वचन देता हूँ। मैंने अपने आधार कार्ड और बैंक पासबुक की एक प्रति भी संलग्न की है।
धन्यवाद भवदीय सौरभ शर्मा। ठीक है, तो दोस्तों ये पिनाकल पब्लिकेशन के बुक से था। तो लेटर का कंटेंट अच्छा था और इसका जो जिस जो इसका बॉडी है वो भी अच्छा है। तो आपको क्या करना है कि कुछ इसमें चेंजेस की ज़रूरत है, बस उन चेंजों को कर दीजिए चेंज, और बाकी सब लेटर बढ़िया है तो आप बस इसको भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसका इमेज जो है मैं आपको Telegram channel में दे दूंगा, तो आप वहां से लेकर प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। ठीक है, बने रहिए चैनल के संग, मिलेंगे अगले वीडियो में जो होगा आपके लिए बिल्कुल हेल्पफुल। और जैसे ही एग्जाम का डेट आता है आपकी तैयारी को और ज़ोरदार करने का हम लोग प्रयास करेंगे। तब तक के लिए चैनल का साथ दें, चैनल के संग बने रहें। Thank you.